नमस्कार, आप देख रहे हैं SportsChat और खबर जुड़ी हुई है BCCI से, जो नए साल के शुरुआत में ही एक्शन मोड में आ गया है। REVIEW MEETING हो रही है मेरे दोस्त, और क्या कुछ इसमें से निकल कर आ रहा है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। BCCI इस वक्त कुल मिलाकर सभी जो जरूरी लोग हैं भारतीय क्रिकेट से, उनके साथ बैठक कर रहा है और सवाल पूछे जा रहे हैं, तीखे सवाल पूछे जा रहे हैं rahul dravidd से खास तौर पर कि आखिर आपको सब कुछ दे दिया गया, उसके बावजूद भी भारत का बिलो एवरेज परफॉर्मेंस, सब पार परफॉर्मेंस, औसत दर्जे से भी नीचे का प्रदर्शन क्यों हुआ एशिया कप में, T20 World Cup में, और फिर bangladesh यानी नंबर 7 की टीम से भारत 2-0 से पहले ही दो मैचों में क्यों हार गया, ये जवाब दीजिए ताकि उसके बाद BCCI आगे की अपनी दशा और दिशा तय कर सके। 2024 T20 World Cup, आ, ये बात आप मान लीजिए कि rahul dravidd उसका हिस्सा नहीं होने जा रहे हैं। हालांकि तुरंत बेसिस पर कुछ भी बदलाव करने की BCCI को जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि महज छह टी ट्वेंटी आई आईपीएल से पहले खेलने, उसके बाद महज तीन टी ट्वेंटी आई है, तो rahul dravidd का जो कार्यकाल है वो अक्टूबर तक है। और ओडीआई और टेस्ट में BCCI इस समय बदलाव करने की आ, कोशिश नहीं कर रहा है, वो एक सेटल्ड टीम के साथ आगे बढ़ना चाहता है। लेकिन इसके अटेंडीज कौन-कौन है, जल्दी से नजर डाल लीजिए। यहां पर Rohit Sharma, आ, क्योंकि मालदीव्स में वेकेशन कर रहे थे, तो वो जहां तक खबर आ रही है वो जुड़े हुए हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस मीटिंग में जुड़े। उसके अलावा rahul dravidd और चेतन शर्मा जो कि मुख्य चयनकर्ता रहे इस दौरान, और उसके अलावा VVS Laxman जो कि एनसीए के चीफ हैं वो जुड़े हैं, BCCI में फिजिकली प्रेजेंट हैं, और साथ ही साथ BCCI सचिव जय शाह भी। Rohit का हमने आपको बताया, लेकिन जो रॉजर बिनी है BCCI प्रेसिडेंट, वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसमें जुड़े हुए हैं। लेकिन एजेंडा क्या है मीटिंग के, जल्दी से सुन लीजिए। REVIEW MEETING के एजेंडा है T20 World Cup का परफॉर्मेंस, उसको रिव्यू करना, इंजरी मैनेजमेंट, इसके अलावा split captaincy, split coaching, phasing out of seniors in T twenty, और साथ ही साथ रोड मैप तय करना T20 World Cup का। इसमें एशिया कप और bangladesh का भी प्रदर्शन आएगा मेरे दोस्त। लेकिन जहां तक बात आती है कि क्या आ, कप, जो कोच हैं जो उनको बदला जाएगा, rahul dravidd को लेकर ये जो तीखा सवाल उनसे पूछा गया है, BCCI ने पूछा है कि आप बताइए कि ये खराब प्रदर्शन क्यों रहा, तो इस पे जो अंदर से खबर आ रही है कि आखिर इसको लेकर क्या कहना है BCCI का आ, सूत्रों के हवाले से, वो आप देख रहे हैं कि उन्होंने ये साफ कहा है कि कुछ भी इसको लेकर फाइनल नहीं हुआ है, हम अलग-अलग ऑप्शंस तलाश रहे हैं, लेकिन rahul dravidd हमारे प्लान्स में है, वर्कलोड मैनेजमेंट उनका जरूर किया जाएगा, यानी टी ट्वेंटी से उन्हें मुक्त किया जाएगा। इसके अलावा मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर है कि इस बार हमें वर्ल्ड कप जीतना है। 2023 से हमने कोई आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीती, 2011 में हमने पिछला वर्ल्ड कप जीता था। लेकिन इसके अलावा साथ ही साथ जो फैसला है वो निर्भर करेगा सीएसी पे, यानी कि क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी, यानी अशोक मल्होत्रा, जतिन परांजपे और सुलक्षणा नायक की टीम पर, और साथ ही साथ जो नए चयनकर्ता चुनकर आएंगे पूरा सिलेक्शन पैनल जिसमें कि आपको चेतन शर्मा भी नजर आ सकते हैं, तो वो इस पर फैसला लेंगे और इसमें थोड़ा सा समय और लग सकता है। इसके अलावा जो दूसरी बात है, मैं आपको चोट के बारे में बता दूं जिसके लिए VVS Laxman को भी बुलाया गया है एनसीए के चीफ के तौर पर। उस पर जो खबर है वो ये कि ये जो है, ये आप देख सकते हैं कि क्या BCCI के सूत्र कह रहे हैं कि भाई ये बहुत बड़ा कंसर्न है ना सिर्फ टीम मैनेजमेंट के लिए, कप्तान ने भी हमने देखा कि किस तरीके से भी जो पोस्ट मैच कॉन्फ्रेंस में सेकंड मैच के बाद bangladesh में कहा उन्होंने और चोट को लेकर बहुत कंसर्न जताया। साथ ही साथ कोच, कप्तान और खिलाड़ी, खुद खिलाड़ी के लिए बहुत बड़ा कंसर्न है। अगर खिलाड़ी का ही एनसीए पर भरोसा नहीं रहेगा और वो खुद अपने प्राइवेट डॉक्टर्स के पास जाएगा तो ऐसे में ये बहुत चिंता की बात है। ये क्रिकेट के लिए, भारतीय क्रिकेट के लिए और बोर्ड के लिए अच्छा नहीं है। इस वजह से जब वर्ल्ड कप बस कुछ ही दूर रह गया है तो हमें इसको आ, हमें ध्यान से देना होगा, देखना होगा। इसके बाद अगर हम कहें तो एक बात जो सामने आ रही है वो मैं आपको बता दूं कि जो इस पूरे REVIEW MEETING से एक्शन लिया जाएगा उसको लेकर क्या कहना है। यह कहा गया है कि ये पहले जानना जरूरी है कि गलत क्या हुआ, उसके बाद ही हम उस पर कोई कॉल ले सकते हैं। ये पूरी टीम का एफर्ट होता है, पूरी टीम अच्छा नहीं करती तो ये नतीजे खराब होते हैं। इसमें ये कलेक्टिव एफर्ट है, ये किसी एक खिलाड़ी, एक कोच, एक कप्तान की जिम्मेदारी नहीं है। इसमें वो फेल होते हैं तो हम भी फेल होते हैं, ये पूरी बात है। अब वर्ल्ड कप जो है वो जल्दी से आ रहा है, जल्दी से हमें इस परेशानी का पता करना है ताकि हम इसको सुधार सकें। और इसके बाद जो पूरी REVIEW MEETING है उसको लेकर उन्होंने क्या कहा है कि ये रिव्यू से ज्यादा ये डिस्कशन है, जो डिस्कशन है कि आगे कैसे बढ़ा जाए, रोड मैप कैसे तय किया जाए, तो हमें अपने एरियाज ऑफ कंसर्न ये पता करने और उनको एड्रेस करना है ताकि बहुत देर ना हो जाए। और एक बार फिर से हम जब नई सिलेक्शन कमेटी आ जाएगी तो उसके साथ एक बार फिर से हम बैठक करेंगे और फिक्स करेंगे चीजों को जो उनका विचार होगा। आ, लेकिन हमें हर किसी के व्यू पॉइंट को समझना वो ज्यादा जरूरी है। तो ये सारी बातें इस मीटिंग से निकल कर आ रही हैं, लेकिन इसका नतीजा क्या होने जा रहा है मेरे दोस्त, मुझे ऐसा लगता है कि 2024 के T20 World Cup से आपको DRAVID का पत्ता साफ नजर आएगा, यानी अभी कोई अनाउंसमेंट की जरूरत नहीं है। श्रीलंका के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी आईज अभी खत्म हो जाएंगे 7 तारीख को, उसके बाद महज तीन टी ट्वेंटी आईज खेलने आईपीएल से पहले, और उसके बाद जो वर्ल्ड कप तक महज तीन टी ट्वेंटी आईज और, तो इतने से मैचेस के लिए अलग से एक कोच लाना मुझे नहीं लगता कि वो गंवारा होगा।
तो वर्ल्ड कप, जब वनडे वर्ल्ड कप खत्म होगा उसके बाद ही शायद इस पर फैसला लिया जाए, तो ये हमें देखना होगा। लेकिन टी ट्वेंटी आई से DRAVID के रोल को एक तरीके से खत्म कर दिया जाएगा। नमस्कार, thank you, okay, tata, bye bye, focus on the ODI World Cup, ये इस मीटिंग का नतीजा रहने वाला है। लेकिन क्या अपनी कुर्सी Rahul DRAVID बचा पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। साथ ही साथ क्या Rohit Sharma अपनी कुर्सी बचा पाएंगे या फिर आ, क्या गलतियां हैं, इस पर फोकस करने की कोशिश है। और जैसे ही जो भी फैसला निकलकर सामने आएगा, टीम तो बदली जाएगी, टीम तो बदल दी गई है। और ऐसा ही कुछ आपको BCCI जब एक्शन मोड में आ गया है तो आगे भी दिखाई देगा। आगे क्या होने जा रहा है इंतजार कीजिए, बने रहिए स्पोर्ट्स चैट के साथ और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स चैट, मैं हूं शशांक सिंह, नमस्कार।